सल्मान खान के स्विमिंग पूल में कौन सी आक्ट्रिस आई नजर स्विमिंग पूल में आक्ट्रिस देखे अन प्लानिट बॉलीवूड एल्लो अन वल्कुम, मैं हूँ सागरी का एंड यू आ वाचिंग प्लानिट बॉलीवूड एक ऐसा शो जहां बॉलीवूड की हर गॉसिप को हम करते हैं तर्ण उन स्विमिंग पूल में स्पॉट की गई एक मिस्टीरियस आक्ट्रिस के साथ येस, you heard it right. सल्मान खान के परसनल स्विमिंग पूल में स्पॉट किया गया बॉलीवूड की एक एक एक्ट्रिस को तो बी टाउन की कौन सी एक्ट्रिस बड़ा रही है सल्मान के साथ नस्दी किया, find out in a top story सल्मान खान के स्विमिंग पूल में नजर आए एक एक्ट्रिस सल्मान के पनवेल फार्म हाउस पर इस एक्ट्रिस को क्वालिटी टाइम स्पेंट करते हुए किया गया स्पॉट सलमान की सबसे प्राइवेट प्लीस उनके फार्म हाउस पर एक नहीं कई बार इस अक्टरस को स्पॉट किये जाने की बात आये है सामने ऐसे में सवाल उठता है कि कौन है ये अक्टरस जो सलमान के आ गई है इतनी करिये क्या ये सल्मान खान की वही सबसे close friend है जिसकी साथ उनकी शादी की खबरों ने किया था bus create या फिर कोई और ही है जो सल्मान खान की इतने करीब आ गई है। सल्मान आसानी से किसी को भी अपने इतने करीब नहीं आने देते। ऐसे में कौन ये आक्ट्रेस है जो कि सल्मान खान को इंप्रेस करने में हो गई काम्याग? वेलनी गैसेस कौन है वो आक्ट्रेस जो सल्मान की स्विमिंग पूल में पहुँच गई है। चलिए अब सस्पेंस को खत्म करते हुए रिवील करते हैं उस आक्ट्रेस का नाम। जी हाँ सोर्सस की माने तो वो आक्ट्रेस और कोई नहीं बलकि हूमा कुरेशी है। जने सल्मान खान की फार्म हाउस की स्विमिंग पूल में किया गया स्पॉट। खबर आ रही है कि हूमा कुरेशी आजकल सल्मान खान और उनकी फैमिली के काफी क्लोस आ गई है। अक्सर हूमा को सल्मान खान की फैमिली के साथ स्पॉट किया जाता रहा है। और अब सोर्सस का कहना है कि हुमा सल्मान खान की फिल्म सुल्तान में रूल पाने के लिए जोरदार कोशिश कर रही है। सल्मान खान की फिल्म सुल्तान की लीडिंग लेडी अब तक फाइनल नहीं हुई है। इस पिल्म के लीडिंग लेडी की रोल के लिए दिपेका पाडुकोन, चितरांगदा सिंग और परिनिती जोप्रा का नाम पहले से ही सामने आच चुका है। और अब हुमा कुरेशी भी इस पिल्म में रोल पाने के लिए जबरदस्त कोशिश कर रही है। अब देखने वाली बात होगी कि कौन सी आक्टर्स सुल्तान सल्मान को इंप्रेस करने में होती है काम्याब। पर प्रेनाश्रवास्तवा, जूम, मुंबाई। रनवीर सिंग आजकल हर जगह अपनी जिन मूचों पर ताव दे रहे थे, उसी मूच पर चल गई है कैची। वेल, किसने और क्यू रनवीर सिंग के इस गुरूर पर चलाई कैची। फाइंड आउट इन नेक्स टोरी। रनवीर सिंग की मूच बन गई है उनकी नई पहचान। मूचों पर ताव देना अब रनवीर की बन गई है फित्रत। अपनी मूच को सवार्मी में रनवीर कर देते हैं दिन रातेक। सुना आपने रनवीर को अपनी मूचों पर है कितना गुबान। लेकिन रनवीर का ये गुरूर यानी उनकी मूच है अब कट चुकी हैं। रनवीर के स्प्राइट पर चल चुकी है कैंची। रनवीर अब इस अंदास में नहीं दे पाएंगे अपने मूचों परताव। वेल तो सवाल उठता है कि किसने आखिर चलाई रनवीर की इस गुरूर पर कैंची। अब आपको बता ही देते हैं किसने रनवीर सिंग की प्यारी मूचों को किया हलाल। जी हाँ देपिका ने ही रनवीर सिंग की प्यारी मूचों का कर दिया है काम तमाम। दरसल देपिका पाडुकों को रनवीर की ये बड़ी-बड़ी मूचिन नहीं है पसंद। फिल्म बाजिराव मस्तानी की शूटिंग के दौरान तो देपिका ने इस मूचों को टॉलरेट कर लिया। लेकिन अब जैसे ही ये फिल्म रिलीस हो चुकी है देपिका ने रनवीर की मूच पर चला दी है कैंची। अब लेडी लव को ही जब मूचे नहीं है पसंद। ऐसे में रनवीर सिंग क्या कर सकते थे प्यार में लोग क्या कुछ कुर्बान नहीं करते ये तो बस मूचे ही हैं। फॉर अभिशेक सिंग, जूम, मॉंबाई। दिपिका की ग्लोइंग स्किन का रास क्या है? ये इंडिया की हर लड़की जाना चाहती है। और आज हमारी इस खास स्टोरी में खुद दिपिका के रूमर बॉइफरेंड रनवीर सिंग खोलने जा रहे हैं उनके ग्लो का रास। चेक इट आउट। दिपिका की चेहरे पर क्यू रहता है हर वक्त ग्लो। क्या है दिपिका की ग्लो का रास। ये वो सवाल है जिसका जवाब हर कोई जाना चाहता है लेकिन दिपिका के ग्लो का रास आज तक कोई नहीं जान पाया है। क्योंकि ये ऐसा सवाल है जिसका सही जवाब केवल उसी के पास हो सकता है जो दिपिका के हो बेहत नस्दीग काफी नस्दीग लेकिन अब दिपिका के करीबी ने खोल दिया है दिपिका के ग्लो का रास और दिपिका की वो करीबी है रनवीर सिंग अपने एक रिसन इंटर्व्यू के दौरान रनवीर ने खोला दिपिका के चहरे पर रहने वाले ग्लो का रास रनवीर के मुताबिक दिपिका की चहरे पर हर वक्त रहने वाले ग्लो का कारण है मेडिटेशन Well, Ranveer, आपके statement के बाद दो बाती तो बिलकुल clear हो गई है पहली ये कि meditation है दिपिका के glow का रास और दूसरा कि आप दिपिका के हर सीक्रिट को जानते है सलमान और शारुक पर डिरेक्टर संजे लीला बंसाली ने दे दिया है एक controversial statement Well, क्या है ये statement और क्या ये statement बॉलिवुड में खड़ी कर सकती है एक नई controversy? Let's find out सलमान और शारुक पर किये गए संजे लीला बंसाली के comment ने डाल दिया है सब को हैरत में SLB के एक statement ने कर दिया है सब को हैरान एक recent interview के दौरान संजे लीला बंसाली से पूछा गया एक सवाल सवाल था कि बॉलिवुड में दो ऐसे stars जो जल से जल देख सकते हैं बाजी राव मस्तानी और वो दो stars है सलमान और शारुक SRK for the obvious reason, सलमान for the fact that he was supposed to do this film लेकिन इस सवाल पर SLB ने जो जबाब दिया था वो थोड़ा चौकाने वाला है SLB का कहना था How do you know? For the same reason, they might not see it SLB ने सलमान और शारुक को लेकर जो comment किया उसकी उमीद शायद किसी को नहीं थी और यही वजा है कि उनका दिया गया ये statement लगा थोड़ा shocking अब शारुक और सलमान बाचीरा और मस्तानी देख पाते हैं या नहीं ये तो कोई नहीं जानता लेकिन SLB के इस comment से कोई नहीं controversy शुरू होती है या नहीं इसका पता जल्द ही चल जाएगा प्लैनेट बालवुड में फिलहाल वक्त है एक छोटी से ब्रेक का लेकिन ब्रेक पर जाने से पहले मैं आपको बता दू कि जैसे हम सब को पता है कि अगर स्किन पर दाग धब्बे हो तो एक इंसान अपना confidence लूज करने लगता है पर आप डरने की कोई जरूरत नहीं क्योंकि हमारे पास है कुछ ऐसे dermatologists जो ना सर्फ ये बताएंगे कि कैसे इन दाग धब्बो को रोके बल्कि ये टिप्स भी देंगे कि कैसे अपने स्किन को बनाए फिनॉमिनल और अगर बॉलिवूड न्यूस से कनेक्टड रहना है तो कम राइब बाक आफ्टर दिशाट ब्रेक फिल्म क्या कूल है हम फ्रैंचाइजी की थर्ड फिल्म से रुतेश देशमुक है गायम और जब इस फिल्म के सॉंग वांच इवेंट पर यही सवाल पूछा गया तुशार से तो देखिए कैसे हो गए वो अनकम्फुटिबल रुतेश देशमुक का नाम सुनते ही तुशार कपूर की बोलती हुई बंद रुतेश देशमुक से जुड़े सवाल का नहीं है तुशार के पास कोई जवाब रुतेश देशमुक नहीं नजर आएंगे क्या कोल है हम किस सीक्वल में और जब इसी क्यू का जवाब तुशार से मांगा गया तो उनका कुछ ये कहना था क्या क्या बालता हुए था थे इस स्क्वल में क्यो नहीं लिया रुटेश थे लिए अपने खिर जाला कोशारा है रुटेश नहीं क्या होना थे वीटेशल को ऑल नहीं में लिकापाaga कहानी और पर्टेश से अब तुशार आप चाहे कितना भी इधर उदर की बाते कर ले लेकिन आपकी बातों से तो यही लगता है किस पर में रुटेश के ना होने का आपकी पास भी नहीं है कोई जबाब आपको बता रहे कि तुशार कपूर, आफताब और गौहर खान को हमने स्पोर्ट किया था फिल्म क्या कूले हम 3 के पहले सॉंग लांच पर इस सॉंग को मुंबाई के कॉलिज में लांच किया गया नहीं, actually मैंना कुछ ऐसा डिसकस नहीं किया था क्यूकि मेरे फैमिली और फ्रेंद्स वगरा मुझे बहुत त्रस्ट करते हैं आलाकि मैंना अपने वाइफ से डिसकस किया था और शी वर्य सपोर्टिव और वर्य इंकारिजिग यह तो फिल्म की रिलीज के बाद ही पता चल पाएगा परहार दित तर्ना, ZOOM, Mumbai Well with this, it's a wrap on the show but we will be back tomorrow with bigger and bolder stories from Bollywood Till then, keep watching ZOOM and stay turned on Planet Bollywood